हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग। Dhairya's Creation में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं धैर्या। आज मैं फिर से हाजिर हूं एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूं Modak. जी हाँ, आज मैं आपको एक quick and easy modak recipe दिखाने वाली हूँ। मुझे लगा गणेश चतुर्थी बहुत ही नज़दीक है तो क्यों ना Modak बनाया जाए। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, इसमें टाइम भी बहुत नहीं लगता और ये बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो चलिए बढ़ते हैं प्रोसेस की ओर। Modak बनाने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे born born बिस्किट। आप चाहें तो ओरियो बिस्किट भी ले सकते हैं। मुझे थोड़ा सा माइल्ड टेस्ट पसंद है तो उस वजह से मैं born born बिस्किट का यूज़ कर रही हूँ। ओरियो बिस्किट थोड़े से डार्क चॉकलेट से बनते हैं तो उस वजह से डार्क टेस्ट आता है हमें। यहाँ पे मैंने करीबन दो कप जितना बिस्किट का पाउडर लिया है। इसको मैंने ऑलरेडी मिक्सी में क्रश कर लिया है, आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का लगेगा। अब मैं इसमें डालूंगी चॉकलेट गनाश, जिसको मैंने ऑलरेडी पहले से प्रिपेयर करके रख दिया है। ध्यान रखिए कि चॉकलेट गनाश धीरे धीरे करके डालें। यहाँ पे मैं पहले दो चम्मच जितना ऐड कर रही हूँ, अगर मुझे बाद में लगेगा तो मैं और भी डालूंगी अंदर। ध्यान रखिए बहुत मत डालें, नहीं तो ये मिक्सचर लंपी भी हो जाएगा। आपको कैसे पता चलेगा कि कितना गनाश ऐड करना है, तो उसके लिए एक ट्रिक है। आप जैसे मिक्सचर को ऐसे करेंगे तो ये बंध जाएगा। यहाँ पे मैंने तीन टेबलस्पून यूज़ किया है चॉकलेट गनाश। अब इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा दूध। दूध भी हम थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करेंगे। मैं इसको मिक्स कर लूँगी पहले। देख सकते हैं हमारा डो बिल्कुल रेडी हो चुका है और ये बिल्कुल भी लंबी नहीं बना है। यहाँ पे मैंने तीन चम्मच जितना दूध ऐड किया था और ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम आगे की प्रोसेस की ओर बढ़ेंगे और इसका स्टफिंग रेडी करेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन में आधा चम्मच जितना घी ऐड किया। अब मैं इसमें काजू और बादाम को हल्का सा सौते करूँगी। नट्स आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर करीबन आधा कप जितना काजू और बादाम के टुकड़े लिए हैं। इसको मैं हल्का सा सौते करूँगी ताकि इसका टेस्ट अच्छे से उभर के आए। घी में सौते करने से इसका टेस्ट और भी बढ़िया आता है। नट्स आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं और ध्यान रखें कि गैस की फ्लेम स्लो होनी चाहिए आपकी, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे आप करेंगे तो ये जल सकते हैं और कड़वा टेस्ट भी कर सकते हैं। आप देख रहे हैं मैं इसको कंटिन्यू चला रही हूँ ताकि वो नीचे से जले ना और कड़वा टेस्ट ना करे। ये चीज़ का ध्यान रखें, कंटिन्यू इसको चलाते रहें। और देख सकते हैं ये हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसको साइड में निकाल लूँगी। देख सकते हैं मैंने नट्स को अलग निकाल रही है। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ दो टेबल स्पून जितना बटर स्कॉच सॉस।
मैं इसको मिक्स कर लूंगी। ये मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और हमारा डो भी यहाँ पे तैयार है। अब हम इसके Modak के मोल्ड में इसको डालेंगे। इस तरीके का मेरे पास मोल्ड है। अब इसको पहले हम डो की मदद से अंदर स्टफ करेंगे। पहले साइड के कीजिए और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है, तो एक बार घर पे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अब बीच में हम फिल करेंगे हमारा ये स्टफिंग। अब ऊपर से इसको पैक कर देंगे कुछ इस तरीके से। एक्स्ट्रा निकाल लीजिए, कुछ इस तरीके का लगेगा। अब इसमें इसको अनमोल्ड करूंगी, देख सकते हैं। देखिए, आपको नज़दीक से दिखाना चाहूंगी। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरीके के मैं सारे Modak को अनमोल्ड कर लूंगी। देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब इसको आप चाहे तो फ्रीज में सेट करने के लिए रख दें पंद्रह से बीस मिनट, फ्रीजर में नहीं, फ्रीज में। अब इसको मार्केट वाला लुक देने के लिए मैं इसके ऊपर लगाऊंगी चांदी का वरक, इससे और भी ये बढ़िया दिखेंगे। टेस्ट वाइज तो बढ़िया ही है। तो चलिए अब इसके ऊपर मैं लगाती हूँ चांदी का वरक। ये आपको बहुत ही ध्यान से लगाना रहता है क्योंकि बहुत ही ये पतला आता है। ये मार्केट में कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा। अब हल्के से इसके ऊपर आपको रख देना है। तो आप देख सकते हैं कि चांदी का वरक लगाने के बाद ये कितने बढ़िया लग रहे हैं। और मैंने इसको गणपति बापा को प्रसाद के रूप में चढ़ा भी दिया है। तो दोस्तों दोस्तों आज का यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना ना भूले। अगर मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहता है तो प्लीज गाइस लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और पास में दिए गए बेल बटन को हिट करना ना भूले ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और मेरे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। मैं जल्दी मिलूंगी एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।